को मेरा नमस्कार, mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम अभ्यास पुस्तिका पे कार्य करते हैं। कक्षा_3री, चौथी और 5वी के लिए वीडियो पे हम गतिविधि अभ्यास को जानेंगे। आओ करे और सीखे के अंतर्गत 47 नंबर के अभ्यास से हम 52 नंबर के अभ्यास तक कार्य करेंगे। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। गणित विषय की यह अभ्यास पुस्तिका हमें विद्यालय से प्राप्त हुई है। तो आइए देखते हैं पेज नंबर 47 से पेज नंबर 52 तक कार्य करते हैं। गतिविधि का नाम है संख्या बताएं तो जोड़ पाएं। बच्चों, संख्याओं को हमें जोड़ना है। जैसे एक संख्या में एक अंक में हमें 3 अंक को जोड़ना है तो एक में 3 को हम जोड़ेंगे तो 4 हो जाएगा, फिर 2 में 2 को जोड़ेंगे 4, 2 में 4 को जोड़ेंगे तो 6 और 1 में 4 को जोड़ेंगे तो 5। इसी प्रकार 3 में 3 को जोड़ेंगे 6, 4 में 4 को जोड़ेंगे तो 8, 4 में 2 को जोड़ेंगे 6 और 2 में 5 को जोड़ेंगे 7। बच्चों, आप तीलियों का प्रयोग करके या कंकड़ पत्थरों का या कोई वस्तुओं का प्रयोग करके आप इन जोड़ों को बड़ी ही सरलता से जोड़ सकते हैं। जितनी संख्या ऊपर लिखी है उतने हमको कंकड़ पत्थर लेना है और फिर नीचे जितनी संख्या लिखी है उतने ही कंकड़ पत्थर या तीलियों को लेकर हमें उनको दोबारा पूरे मिलाकर काउंट कर देना है, तो इनका जोड़ भी हमें प्राप्त हो जाएगा। 4 में 3 जोड़ेंगे 7, 5 में 2 जोड़ेंगे तो 7, 2 में 3 जोड़ेगा 5 और छः में, 4 में 6 जोड़ेगा तो 10 हो जाएगा। इसी प्रकार 5 में 3 जोड़ेंगे 8, 2 में 6 जोड़ेगा 8, 7 में 2 जोड़ेंगे 9 और 6 में 2 जोड़ेगा तो 8 हो जाएगा। अब बच्चों देखते हैं आओ करें और सीखे के अंतर्गत 48 नंबर के अभ्यास स्वीकार करते हैं। बच्चों, अन्य अभ्यास की भी अगर आपको आवश्यकता होगी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अभ्यास मिल जाएगा। कक्षा_3री से 5वी और कक्षा 6वीं से 8वीं तक का हिंदी और गणित और अंग्रेजी संपूर्ण विषय का आपको प्लेलिस्ट इस वीडियो में मिलने वाली है। संख्या बताएं तो जोड़ पाएँ। अब देखते हैं बच्चों, यहाँ पे 4 पत्ती और यहाँ पे 3 पत्ती हैं। अब इनको एक साथ हम गिन लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7, तो यहाँ पे हम उत्तर ले देंगे 7। इसी तरह 4 में 4 पत्तियों को जोड़ेंगे तो 7 हो जाएगा, 5 में 3 को जोड़ेंगे तो 8, 2 में 1 को जोड़ेंगे तो 3 और 7 में तो 2 को जोड़ेंगे तो 9 और 5 में 4 को जोड़ेंगे तो 9 हो जाएगा। इसी प्रकार 6 में 2 को जोड़ेंगे तो 8, 1 में 5 को जोड़ेंगे तो 6। अब हम देखते हैं गतिविधि का नाम है बड़ी संख्या बनाओ जीत कर बताओ। जोड़ना है हमें, यहाँ पे 3 बतख दिखाई दे रही हैं और एक बतख नीचे दिखाई दे रही है, तो 3 में हम 1 को प्लस करेंगे तो गिन लेते हैं 1 2 3 4 हो जाएगा और उत्तर भी हमारा 4 ही आएगा। इसी प्रकार 2 में 3 को जोड़ेंगे तो हमें उत्तर प्राप्त हो जाएगा 5 और 5 ही यहाँ पे आमों की संख्या है। इस तरह से भी हम जोड़ को कर सकते हैं।
अब देखते हैं बच्चों, आओ करें और सीखे के अंतर्गत अभ्यास नंबर, गतिविधि नंबर पचास दिया गया है। बड़ी संख्या बनाओ, जीत कर बताओ। जोड़ना दिया गया है तो हम देख रहे हैं दो यहाँ पे मछली हैं या फिश हैं और उत्तर हमारा दो ही है, मतलब यहाँ पे कोई भी संख्या नहीं है तो दो में शून्य को जोड़ेंगे तो दो आएगा। इसी प्रकार एक मुर्गी है और उत्तर भी हमारा एक है तो एक में शून्य को जोड़ेंगे तो एक आ जाएगा। चार फूल हैं और यहाँ पे भी उत्तर में चार ही दिखा रहा है, अर्थात यहाँ पे कोई संख्या नहीं है या कोई फूल नहीं है तो चार में शून्य को जोड़ेंगे तो हमें चार ही प्राप्त होगा। इसी प्रकार पाँच संख्या दी गई है यहाँ पे और यहाँ पे उत्तर में पाँच है और यहाँ पे कोई संख्या नहीं है, अर्थात यहाँ पे शून्य होगा तो यहाँ पे शून्य में पाँच को जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा। इसी प्रकार छः पत्ती में शून्य को जोड़ेंगे तो छः ही प्राप्त होगा। आओ करें और सीखे अभ्यास के अंतर्गत गणित विषय में हम इक्यावन नंबर की गतिविधि पे कार्य कर रहे हैं। बोलो बच्चों कितनी चाबियाँ। तो देखते हैं ममता, राजू, सीनू, कुट्टी और कार। इसके अंतर्गत जो प्रश्न बन रहे हैं इन पे हम कार्य करते हैं। यहाँ पे हमें बच्चे पतंग उड़ाते हुए दिख रहे हैं, गुब्बारे दिखाई दे रहे हैं, एक कागज़ की फिरकी दिखाई दे रही है, एक कार दिखाई दे रही है। आइए इसके संबंध में जो भी प्रश्न बनते हैं उनका हल हम करते हैं। ममता के पास पांच पतंग और उसमें से तीन पतंग कट गई। ममता के पास अब कितनी पतंग बची? तो हम पांच पतंग पतंग थी और तीन कट गई तो पाँच में से तीन को माइनस कर देंगे या घटा देंगे तो दो बचेगी पतंग उसके पास। राजू ने छः गुब्बारे फुलाए, उनमें से दो गुब्बारे रंगीन थे, बाकी के गुब्बारे धारीदार थे। राजू के पास कितने धारीदार गुब्बारे थे? तो छः में से हम दो को माइनस, राजू ने छः गुब्बारे फुलाए, उनमें से दो गुब्बारे रंगीन थे तो बाकी गुब्बारे धारीदार थे। तो बच्चों यहाँ पे हमें माइनस करना है, छः में से दो को हम माइनस करेंगे, यहाँ हमने प्लस किया है, माफ़ी चाहेंगे। आप छः में से दो को माइनस करेंगे तो यहाँ पे उत्तर आ जाएगा चार, अर्थात राजू के पास जो धारीदार वाले गुब्बारे थे वो कितने थे? चार थे। इसी प्रकार सीनू के हाथ में पांच गुब्बारे और राजू के हाथ में नौ गुब्बारे हैं। सीनू को और कितने गुब्बारे चाहिए कि उसके पास कुल नौ गुब्बारे हो जाएं? तो नौ में से पाँच को हम माइनस कर देंगे तो चार हो जाएगा, अर्थात उसको चार गुब्बारे और चाहिए। कुटी के पास कागज़ के कितने फूल दिखाई दे रहे हैं? तो हमें यहाँ पे कुटी के पास केवल एक ही कागज़ का फूल दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं। सीनू को आठ गुब्बारे चाहिए परंतु उसके पास केवल पाँच हैं, उसे अब कितने गुब्बारे और मिल जाएंगे कि उसके पास आठ हो जाएंगे? तो आठ में से पाँच को घटा देंगे तो तीन उत्तर हमारा प्राप्त हो जाएगा, अर्थात उसको आठ गुब्बारे करने के लिए और तीन गुब्बारे की आवश्यकता होगी। तो पाँच में तीन को हम जोड़ देंगे तो आठ प्राप्त हो जाएगा। बच्चों हमारा अभ्यास यहाँ पे इक्यावन नंबर का कंप्लीट होता है, पेज नंबर इक्यावन भी कंप्लीट होता है। पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहेगा। वीडियो अगर स्पीड में लग रही तो वीडियो को रोक कर या पुश करके आप इनके प्रश्नोत्तरों को लिख लीजिए। गतिविधि का नाम है बोलो बच्चों कितनी चाबियाँ।
घटाना हमें यहाँ पे करना है। देखते हैं, समझकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक गमला दिखाई दे रहा है, उसमें जो प्रश्नोत्तर दिए गए हैं पत्तियों में, उनको हम हल करते हैं। तीन में से तीन गया तो शून्य, नौ में से चार गया तो पाँच, नौ में से तीन को माइनस करना है तो घटाना है तो छः आ जाएगा, और छः में से छः गया तो शून्य प्राप्त होगा, छः में से तीन गया तो तीन प्राप्त होगा, और बारह में से नौ गया तो हमें तीन प्राप्त होगा। इस तरह बच्चों हमारे यहाँ पे अभ्यास कंप्लीट होते हैं। बावन नंबर के अभ्यास तक हमने कार्य कर चुका है। इसके पूर्व में भी हमने बहुत सारे वीडियो पे कार्य कर चुके हैं। तो हम फिर मिलते हैं इसके आगे के अभ्यासों में। तब तक के लिए मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।